हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग? आज का जो हमारा ये वीडियो है ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, बड़ा इंटरेस्टिंग है। पूछो क्यों? क्योंकि आज का जो ये वीडियो है उसमें चाहे आपके पास एक फ़ोन का कैमरा हो या चाहे आपके पास एक जो मिररलेस डीएसएलआर कोई हाईफाई कैमरा हो, कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। लिटरली कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। आप कोई भी कैमरा से, कोई भी कैमरा से mind you professional looking photos ले सकते हो, प्रोफेशनल लुकिंग photos ले सकते हो। और आप बोलोगे ये स्कैम है, ये यूट्यूब पे व्यूज़ बढ़ाने का बात है, बाकी ऐसा कभी नहीं हो सकता। चलो चैलेंज करती हूँ, ये वीडियो में ऐसा हो जाएगा, ठीक है। तो ये कैसे होगा? COMPOSITION और फ्रेमिंग से। ये क्या होता है? देखिए, कभी आपने सुना है कि कोई photographer ऐसा बोलता है, अरे तेरा COMPOSITION क्या है, अरे तूने फ्रेम किस हिसाब से लिया है। ये जो photographer एक दूसरे के साथ बात कर रहे हैं वो अपनी फ्रेमिंग के बारे में बात कर रहे हैं। ऑफ कोर्स एक अच्छा photographer टेक्निकली साउंड होता है, उसका शटर, एपर्चर, आईएसओ, कैमरा की सेटिंग्स, कैमरा कैसे चलता है, उस सब के बारे में जो है अच्छी खासी नॉलेज होती है और वो उससे अच्छा photographer बनाती है। और उसके बारे में अगर आपको ज्ञान चाहिए तो क्या करना है, हमारी ये प्लेलिस्ट रेडी है, उसको आप चेकआउट कर सकते हो। उसमें जो है हम लोगों ने ऐसे बहुत सारे वीडियोस डाले हैं जहाँ पे आपको टेक्निकली साउंड बनाते हैं। पर अगर आपको क्रिएटिवली अच्छा photographer बनना है, कैसे बनोगे? आपका जो है फ्रेमिंग चेंज करके। जो भी फोटो आप लेते हो, वो जो फ्रेम आप कैप्चर करते हो, जो COMPOSITION आप करते हो, इसका मतलब है कि जो भी फोटो आप लेते हो, जो भी फोटो में की जो फ्रेम है उसको हम लोग फ्रेम बोलते हैं, जो फोटो आप लेते हो उसको हम लोग फ्रेम बोलते हैं। और ये फोटो के अंदर जो एलिमेंट्स होते हैं, मतलब सपोज की जो मेन सब्जेक्ट है, उसके पीछे का बैकग्राउंड है, वहाँ पे कुछ सारी चीज़ें पड़ी है, वो सारी चीज़ों को मिलाकर जो है एक फ्रेम, एक फ़ोटो बनता है। और जो जो चीज़ें आप उस फ्रेम में डालते हो उसको हम लोग बोलते हैं कि यार तूने जो है इसका COMPOSITION किया है। COMPOSITION मतलब ये सारे एलिमेंट्स को साथ में करके एक फ़ोटो बनाया है। आप चाहो तो ये एलिमेंट्स कम कर सकते हो उसको टेली करके, या फिर जो है आप जो है बहुत सारे एलिमेंट्स इसको डाल सकते हो वाइड व्यू करके। अगर आप एक टेली फोटो लोगे, मतलब टेली का क्लोजअप फोटो लोगे, तो सिर्फ वो इंसान दिखेगा, और अगर आप एक वाइड फोटो लोगे तो बहुत सारी चीज़ें दिखेंगी। ये तो आप समझते हो। तो ये बहुत सारी चीज़ें जो दिख रही है या कम हो रही है, तो जो एलिमेंट्स आप डालते हो या जो एलिमेंट्स आप निकाल देते हो उसको हम लोग बोलते हैं COMPOSITION, मतलब फ्रेमिंग। क्या फ्रेम आप बना रहे हो, क्या COMPOSITION आप बना रहे हो, इससे आप एक अच्छे PROFESSIONAL photographer 110% बन सकते हो।
वही तो है यार। एक फोटोग्राफर जो होता है, दो फोटोग्राफर जो है अच्छे से कैमरा को जानते हैं, उनको फ़ोटो अच्छे से खींचने को आता है, पर हम क्या बोलते हैं यार ये इससे ना ज़्यादा अच्छा फोटोग्राफर है क्योंकि यार देख इसका एंगल क्या है, क्या मस्त फ़ोटो कैप्चर करता है, किस हिसाब से जो है उस चीज़ को वो फ्रेम में लेता है, कैसी फ्रेम्स वो लेता है, कैसे composition करता है, मतलब वो क्या डालता है उसकी फ्रेम में और क्या निकाल देता है, क्या कैसे जो है वो फ्रेम करता है, वो मेन है। अभी आप बोलोगे यार ठीक है, पर इस मतलब ये करना कैसे है और कैसे जो है इसमें आगे बढ़ोगे, मैं समझा दूंगी, ये वीडियो में आप समझ जाओगे। तो इसके पहले आपको क्या करना है, एक रूटीन काम करोगे कि नहीं? Like, share, subscribe to this channel, make sure you do, okay. मतलब ये सारी चीज़ें रूटीन होती है, वो करनी बहुत ज़रूरी है। तो चलो बढ़ते हैं। देखो, अगर आपको एक अच्छा फ़ोटो कैप्चर करना हो, एक अच्छा composition करना हो, तो उसके कुछ रूल्स होते हैं। अगर आप ये रूल्स को फॉलो कर दोगे, बाय गॉड अगर आप ये रूल्स को फॉलो कर दोगे, फटाक से आपके फ़ोटोज़ अच्छे दिखना शुरू कर देंगे। सबसे पहला रूल ऑफ composition, जो लंबे समय से चलते आ रहा हुआ रूल है, जिसको बोला जाता है golden rule of composition, rule of thirds. Golden rule है, बड़ा गोल्डन मतलब सालों से चलता हुआ बेस्ट photography रूल, और जिसको बोलते हैं rule of thirds, rule of thirds. और ये जो रूल ऑफ thirds है वो ना बहुत सारे फोटोग्राफर आपको समझाएंगे, ये रूल ऑफ thirds यूज़ करो, ये रूल ऑफ thirds यूज़ करो। सब फोटोग्राफर्स चीख चीख के बोलते हैं कि यार ये रूल ऑफ thirds का जो है ना वो composition आप यूज़ करो, सबसे बेस्ट है। वो ऐसा क्यों बोलते हैं, क्या कारण है इसके पीछे? क्योंकि जो है ये सबसे इफेक्टिव है, हर बार जो है ये रूल चल जाता है। मतलब अगर आप ये रूल अप्लाई करोगे ना, आपके photos पता नहीं कैसे पर अच्छे दिखते हैं। अभी वो देखते हैं कि कैसे अच्छे दिखते हैं। देखो, आपकी जो फ्रेम है ना, जो भी फ्रेम आप कैप्चर करते हो, वो फ्रेम को आपको थ्री बाई थ्री की जो ग्रिड है उसको ऑन करना है। थ्री बाई थ्री की ग्रिड आप आपके डीएसएलआर में ऑन कर सकते हो और साथ ही साथ आपके फ़ोन के कैमरा के अंदर भी आप ये थ्री बाई थ्री की ग्रिड है उसको ऑन कर सकते हो। और जब आप उसको ऑन करते हो तब जो है वहाँ पर दो लाइन वर्टिकल और दो लाइन हॉरिजॉन्टल आ जाती है। ठीक है, हमको लगता है क्या लीटी लीटी लाइन लाइन आई है, पर ये लाइन इसलिए आई है ताकि उसके जो वो चार पॉइंट बन रहे हैं ना, दो लाइन वर्टिकल और दो लाइन हॉरिजॉन्टल बन के जो वो चार पॉइंट बन रहे हैं, वो जो चार पॉइंट है, वो जो चार पॉइंट है, उस चार पॉइंट पे अगर, अगर आपने आपका मेन एलिमेंट, जो मेन सब्जेक्ट को आपको कैप्चर करना है ना, अगर आपने इस चार पॉइंट पे रख दिया मतलब आपके फ़ोटोज़ अच्छे लिखना शुरू हो जाएंगे। अभी तक आप क्या कर रहे थे, सामने से फ़ोटो लेते थे, वो फोटो ना सामने से, अरे मैडम आ जाओ, सामने से फ़ोटो ले रहे हो। पर अभी जो है आपको इस एलिमेंट को, जो भी मेन सब्जेक्ट है, अगर आप उसको साइड में कैप्चर करते हो, ये दो पॉइंट पे या एक पॉइंट पे रख देते हो, ऑटोमेटिकली जो है आपके फ़ोटोज़ एकदम धांसू आएंगे, ज़बरदस्त हो जाएंगे। ये आपको ध्यान में रखना है। और साथ ही साथ ये जो चार पॉइंट है, अगर ये चार पॉइंट में से आप एक पॉइंट पे मेन एलिमेंट रखते हो और जो दूसरा पॉइंट है उसमें दूसरा मेन एलिमेंट रखते हो, मतलब ये पहला वाला जो मेन एलिमेंट है वो मेन है, पर वो जो दूसरा वाला है वो उससे थोड़ा कम मेन है, पर वो भी मेन है। मतलब ये थोड़ा सब है, मतलब ये थोड़ा आ, कम एलिमेंट मेन है, पहले वाला ज़्यादा एलिमेंट मेन है, इसको लिए एक पॉइंट पे रखा, दूसरे पॉइंट पे कम एलिमेंट वाले को रखा, तो भी तगड़ा फोटो आएगा, तो भी अच्छे फोटोज़ आएंगे। अब ये रूल है और चल रहा है तो हम चला रहे हैं, तो आपको भी इसको सीखना है और इसको आगे लेके जाना है। पर ये ना, ये रूल काफ़ी लोगों को पता है, तो हमको तो कुछ और नया सीखना है और ऐसे बहुत सारे रूल्स हैं। वैसे ऐसे बहुत सारे रूल्स ने हम लोग जो हमारा कोर्स है photography का उसमें एकदम डिटेल में समझाया है और बहुत डेप्थ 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 में गए हैं, तो आप इसके लिए बात कर सकते हो। पर अभी जो है हम लोग इसके दूसरे रूल को जानेंगे और वो जो दूसरा रूल है उसको बोला जाता है रूल ऑफ रिफ्लेक्शन। रिफ्लेक्शन ये क्या होता है? फॉर एग्जाम्पल, आप अगर ये शब्द सुनो रिफ्लेक्शन, आपके माइंड में क्या आता है? रिफ्लेक्शन, मिरर, कांच, कांच का टुकड़ा, वही तो है, बस वही है। जब आप कोई इमेज कैप्चर करते हो, जब आप कोई इंसान को कैप्चर करते हो, अगर आपने वहाँ पे बाजू में एक मिरर रख दिया या फिर पानी, पानी भी तो रिफ्लेक्टिव है ना, अगर आप पानी का जो सरफेस है उसको यूज़ कर लेते हो, या फिर मेटल, मेटल भी रिफ्लेक्टिव है, जो भी एलिमेंट्स, जो भी एलिमेंट्स जिसका सरफेस रिफ्लेक्टिव होता है, जिसका सरफेस रिफ्लेक्टिव मतलब मिरर, पानी, कांच जो भी है जिसमें से रिफ्लेक्शन होता है, जो चीज़ आप देखते हो उसका मिरर हो जाता है या मिरराइज हो जाता है, अगर वो, वो जो सरफेस है आपने आपकी photography में ऐड कर दिया और जो मेन सब्जेक्ट आप कैप्चर कर रहे हो उसके साथ आपने जो है ये मिरर या रिफ्लेक्शन ऐसी कोई चीज़ साथ में रख दी और वो मेन एलिमेंट का कॉपी इमेज इसमें बन रहा है, उसका कॉपी इनवर्स इमेज इसमें बन रहा है, मिरर में बन रहा है, अपने आप ही एक सादा सीधा फोटो जो है एकदम इंटरेस्टिंग लगने लगता है। अभी तक तो ये सादा सीधा लग रहा था, अब पता नहीं एकदम ही कुछ अलग दिख रहा है, कुछ इंटरेस्टिंग दिख रहा है, क्योंकि आपने जो है रूल ऑफ रिफ्लेक्शन यूज़ किया है। इंटरेस्टिंग है ना, कुछ नया है ना, आपने जो है उसका ही रिफ्लेक्शन डाल दिया, ये कुछ अच्छा डबल रोल जैसा लगता है, कुछ नया लगता है। रूल ऑफ रिफ्लेक्शन, ठीक है। इसके बाद का जो रूल है वो है leading lines. It leads you.
लीडिंग लाइंस, इसका क्या मतलब है? जब आप कोई फ़ोटो कैप्चर करते हो ना और वहाँ पे बहुत सारी लाइंस होती है और ये जो सारी लाइंस है आपको एक जगह पे लेके जाती है, ऐसा लगता है मानो ये सारी लाइंस, चाहे वो कोई थंब थंबा हो सकता है, वो जो पोल रहता है वो हो सकता है, रेलवे ट्रैक हो सकता है, कोई रोड हो सकता है, या फिर किसी का हाथ हो सकता है। अगर आपने आपका हाथ भी किसी पे ऐसे रखा है, मतलब आपका हाथ जो है वो भी तो लीड कर रहा है ना कहीं पे, आपका हाथ भी जो है कहीं पे लेके जा रहा है। जब आप कोई भी चीज़ को देखते हो और वहाँ पे एक ऐसी लाइन बन जाती है जो किसी की तरफ आपको लेके जाती है, आपको ऐसा महसूस होता है, और वहाँ पर जो है एक मेन एलिमेंट जहाँ पर वो लेके जाती है वहाँ पे मेन एलिमेंट पड़ा रहता है और उस मेन एलिमेंट पे आपका ध्यान बस एकदम तुरंत घुस के चला जाता है, उसको बोला जाता है लीडिंग लाइंस। आप बोलोगे ये बड़ा अच्छा लग रहा है, पर इसको कैप्चर कैसे करना है? देखो, आपका ऑब्जर्वेशन पावर उतना अच्छा होना चाहिए। जब भी आप जो है लीडिंग लाइंस का रूल कैप्चर करना चाहते हो, आपको देखना है कि आसपास में क्या वो पोल है, क्या मैं वो लड़की जैसे नॉर्मली खड़ी है उसके बदले अगर वो पोल पे हाथ रखे और मैं पोल को अगर डेप्थ ऑफ फील्ड बनाकर उसका एक लाइन लेके जाऊँ तो उसके पास जो है वो पोल को लेके जाऊँ तो वो पोल उसकी तरफ उसको मुझे लीड कर दे तो, या फिर वो जो कपल है मैंने उसको रेलवे ट्रैक पर बिठा दिया है, अब जो है मेरी आंखें वो रेलवे ट्रैक से उनके तरफ जा रही है तो, या फिर आप जो है एक लड़की रो रही है और उसका हाथ जो है उसको अपनी अपनी बहन को दे दिया है, तो ये जो है वो भी एक लाइन जो है दूसरी लाइन के पास लीड हो रहा है, तो ये जो लीड लीड हो रहा है इसको बोला जाता है leading lines. You are leading it to there, आप जो है उसको कहीं पे लेके जा रहे हो, है ना। इसके बाद का जो पॉइंट है उसको बोला जाता है कलर्स एंड पैटर्न्स। आप ब्लैक एंड वाइट में photography करते हो, ठीक है, ब्लैक एंड वाइट में करते हो, क्या आप कलर में photography करते हो? ठीक है, कलर में करते हो, पर फिर भी ब्लैक वाइट भी एक कलर है ना। Black white and grey are also colours, और कलर्स तो है ही। जो भी photography आप करते हो इसमें रंग होते हैं। जब आप रंगों का इस्तेमाल करते हो तब भी आपके photos प्रोफेशनल लुकिंग बन जाते हैं। अब ये रंगों का इस्तेमाल आपको करना कैसे है, जैसे कि मैंने आपको अभी बताया, या तो फिर आप एक टोन का सारा फोटो लेते हो, मतलब ब्लैक है तो ब्लैक में वाइट है, ग्रेज है, मतलब ये सारा ब्लैक वाइट और ग्रेज का एक मोनोटोन लेते हो, एक ही टोन का जो है आप एक ब्लैक एंड वाइट फोटो लेते हो। मोनोटोन का मतलब सिर्फ ब्लैक एंड वाइट नहीं होता है, वो रेड का भी मोनोटोन हो सकता है, ग्रीन का भी मोनोटोन हो सकता है। तो आपने जो है एक मोनोटोन लिया जिसकी वजह से जो है उसने आपने आपने उसके कपड़े वैसे बनाए, बैकग्राउंड वैसा सिलेक्ट किया, जो आपको इफेक्ट डालनी थी एडिटिंग में वो भी आपने वैसी डाली, जिसकी वजह से जो है आपको ऐसी फ्रेम मिल गई जहाँ पे सारे कलर्स उसी कलर्स के रेंज में है, मतलब ब्लैक वाइट और ग्रे एक ही रेंज में है और आपने एक ही रेंज के जो कलर है आपने एक फ्रेम में डाल दिए।
ये हो सकता है। या फिर जो है आपने कॉन्ट्रास्टिंग कलर ले लिए, मतलब ब्लू के साथ ऑरेंज या ब्लू के साथ रेड, येलो, ये सारे जो है कॉन्ट्रास्टिंग कलर्स है। कॉन्ट्रास्टिंग का मतलब है कि एक कलर बहुत डार्क है और दूसरा कलर बहुत ही ब्राइट है, या फिर जो है ये दूसरा कलर, ये दोनों कलर जो है वो दोनों अलग-अलग कैटेगरी के कलर है, जिसकी वजह से जो है ये दोनों बड़े ही कॉन्ट्रास्टिंग कलर लग रहे हैं। जब आप ऐसे कॉन्ट्रास्टिंग कलर साथ में कर लेते हो तब भी अच्छा लगता है। और मैं ये सब बोल रही हूँ, पर आप ये कलर्स को अप्लाई कैसे करोगे? देखो बड़ा सिंपल है। जैसे कि अगर आपने बैकग्राउंड जो कलर का लिया उसका कॉन्ट्रास्टिंग कलर के उसको कपड़े पहना दिए, या फिर आपने पूरा का पूरा फोटो जो है ब्लैक एंड वाइट में फ़ोटो खींचा। आपको ऐसे जो है टोन्स बनाने हैं या फिर कॉन्ट्रास्टिंग कलर्स ढूंढने हैं, जिसकी वजह से आप कलर्स के साथ, रंगों के साथ photography में जान डाल सकते हो। जान डाल रहे हो ना आपकी पूरी पूरी की पूरी photography में। इसके बाद आता है पैटर्न्स। पैटर्न्स पैटर्न्स का मतलब क्या होता है? डिज़ाइंस, पैटर्न्स, ये आपने कभी सुना है? पैटर्न का नाम सुना है? पैटर्न का मतलब है कि जो आप एक कोई भी एक ऑब्जेक्ट रहता है, उस ऑब्जेक्ट का जो है आपको रेपिटेटिव चीज़ मिल रहा है, मतलब एक ही लाइन जो रहती है उसका रेपिटेशन में अगर कुछ मिलता है, या वो एक ही लाइन या एक ही ऑब्जेक्ट का आपको रिपीट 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 दिखता है, तब आप उसको बोलते हैं पैटर्न्स। वो पैटर्न्स कहीं पे भी हो सकते हैं। बैकग्राउंड में जब पैटर्न होता है, या फिर सब्जेक्ट के कपड़ों के ऊपर जो पैटर्न होता है, या फिर जो है उसके ऊपर जो लाइट आ रही है वो पैटर्न के हिसाब से आती है, तब ऑटोमेटिकली जो है वो सब्जेक्ट में कुछ यूनिक लगता है, डिज़ाइनिंग लगता है, वो यूनिक यूनिक लगता है, अच्छा लगता है, मज़ा आता है देखने में। पैटर्न्स ऐसा कुछ यूज़ करके आपकी photography अच्छी कर सकते हो। वैसे बहुत सारे रूल्स हैं, पर ये जो है कुछ मेन रूल्स है जो मैं खुद भी बहुत बार अप्लाई करती हूँ, इसीलिए मैंने आज आपको बताया है। साथ ही साथ ऑफ कोर्स कुछ बेसिक चीज़ों का तो आपको ध्यान रखना है। वैसे मोबाइल photography वाले वीडियो में मैंने उस बेसिक चीज़ों के बारे में बात की है composition की, पर फिर भी अगर मुझे आपको बताना हो तो आपको जो है जो भी आप फ़ोटो कैप्चर करते हो उसमें आपको कभी भी आड़ा टेढ़ा फ़ोटो नहीं खींचना है। जो भी लाइन आप कैप्चर करते हो वो आड़ी टेढ़ी नहीं, एकदम सीधी होनी चाहिए। और साथ ही साथ अगर आपको ह्यूमन के फ़ोटोज़ लेते हो या वाइल्ड लाइफ के फ़ोटोज़ लेते हो तो कभी भी उनके जॉइंट्स नहीं काटने हैं। मतलब आपने उसकी उंगलियां काट दी, उसका ये एल्बो काट दिया, जो भी बॉडी के जॉइंट्स है उसको कभी भी नहीं काटने हैं। जब आप बॉडी के जॉइंट्स काटते हो वो क्रुकेट लगता है, मतलब वो जो है हैंडीकैप जैसा दिखता है, तो वो आपको ऐसा नहीं करना है। और कोई एनिमल्स के भी जॉइंट्स नहीं काटने हैं, कभी भी कोई भी फ़ोटो आड़ा उड़ा नहीं खींचना है, एकदम सीधा दिखना चाहिए, वो लाइन और सिमेट्री के साथ एकदम बराबर लगना चाहिए। तो ये सारी तो बेसिक चीज़ें हैं जिसको आप बारे में आपको ध्यान रखना है।
और आपको और एक चीज़ का ध्यान रखना है, और वो ये है कि आपको इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना है। वो तो मैंने आपको पहले भी बताया था, पर अगर आपने नहीं किया है तो अभी कर लो। हाँ, ये वीडियो को लाइक करना ज़रूरी होता है। और फिर मैं जानती हूँ कि आपको अभी भी क्वेश्चन होंगे कि नहीं यार, अगर मुझे अगर ऐसे में फ़ोटोज़ खींचूँ तो, अगर मैं वैसे में फ़ोटोज़ खींचूँ तो ठीक है ना। क्वेश्चंस के लिए कमेंट सेक्शन खाली है, आप आपके डाउट्स पूछ सकते हो। आप हमें क्वेश्चन कर सकते हो कि कैसे जो है आप आपकी photography लेवल अप करने के लिए composition कैसे यूज़ करोगे वो पूछ सकते हो। Instagram, Instagram बड़ा ही इंपॉर्टेंट है और Instagram पर आप हमें फॉलो करके हमारे वहाँ पे डीएम कर सकते हो अगर आपको कोई क्वेश्चंस हो तो। ठीक है, हम एक या दो या तीन दिन के अंदर वैसे तो रिप्लाई कर देते हैं। ऑलराइट, और I know give away, give away वो अच्छी, वो अच्छी न्यूज़, जो अच्छी खुशी की बात है ना, वो मुझे आपको शेयर करनी है। सही है। देखिए, हमारा जो है कल एक वीडियो आ रहा है, उस वीडियो में हमने जो है आपके लिए एक वर्कशॉप अरेंज किया है। एक वर्कशॉप है जो हम लोग ने आपके लिए अरेंज किया है। ऑफ कोर्स चैनल को हंड्रेड के सब्सक्राइबर्स हो गए हैं और इसी के लिए हम लोग ने आपके लिए एक वर्कशॉप अरेंज किया है। एक फ्री वर्कशॉप है जो एक हज़ार जन, एक हज़ार जन अटेंड कर सकते हैं और उसकी सारी डिटेल्स कल जो है उस वीडियो को अपलोड कर देने में आएगा और आप उस वीडियो को देख सकते हो और जान सकते हो कि कैसे आप इस वर्कशॉप को अटेंड कर सकते हो। तो कल तक प्लीज़ इसके लिए स्टे ट्यून्ड रहेगा और मिलते हैं कल। By the way, thank you so much. See you, see you, see you tomorrow. Bye bye.